वायकुजी का खालसा वायकुजी क्षते जय जोहाद जय चत्थिस गड़ कल के मामले में आपसे मैं दोश्ब्द कहना चाहूंगा कि कल जो हुआ है उसमें कहीं न कहीं सिक समाज को जो बदनाम करने का जो शड़ें तरचा जा रहा रहता यह protection भी इसी मामले के लिए था कि जो पंजाब में घटना गरम घट रहे हैं जो विश्णोई के दो दिन उसकी interview चली छे साल के बच्ची की हत्या कर दी उससे पहले भी कई हत्याएं हुई है जो वहां का जो शाशन है वो शाशन सही तरीके में अपना काम नहीं कर रहा है और बेकसूर लोगों को जो वहां पे जेलों में डाला जा रहा है यह उसके खिलाब protection था हमें भाई अमरित पाल या खालिस्तान क्या लेना देना है हमारी सिख community 36 गड़ में अच्छे से काम कर रही है सेवा कर रही है सेवा वलिदान हम तो कभी देखे नहीं कि हमको 36 गड़ में सेवा करनी है कि महाराश्ट में करनी है देशों में करनी है विदेशों में करनी कर रह बस यही कहना चाहेंगे कि हम पंजाब से जुड़े हुए हैं, हमारा पैतरक राज्य पंजाब है, वहाँ पे ऐसी जो हमको पूरे देश विदेशों में जो हमारे को शाप छोड़ी जा रही है कि ये खालिस्तानी, हम बताईए कल कौन सा, वहाँ पे खालिस्तानी का, हमने नारे लगाएं, देश विदेश विदे नारे लगाएं, कहीं कुछ नहीं किया, हमने सिर्फ कानून के दाइरे में रहके कानूवस्ता बनाया जाए, अमरितपाल पे जो कारवाई की जाए, वो कानून के दाइरे में की जाए, हम किसी खालिस्तानी के पक्ष में नहीं, किसी अमरितपाल के पक्ष में नहीं है, मात्र हम ये कहना चाहेंगे कि पंजाब में जो खालिस्तानी की और आतंगवादी जैसी जो पंजाब पंजाबी दिख रहा है उसको आप इस टाइब का हम दो फाड हमारे को लड़ाना चाह रहे हैं और यह सब नहीं हम हिंदू मुस्लिम सिक रिसाई आपस में भाई-भाई का जो नारा है इसे बुलंद किया जाए और ऐसे ह ही जीवन जीना चाहिए एक सी कमुनिटी को अलग दाइरे में रखके इस टाइब का मीडिया और अन्य लोगों के बीच हमारी जो चाप है वैसी न छोड़ी जाए धन्यवाद